हे फ्रेंड्स, मैं हूं मनोज और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel M S rock fantasy cricket के ऊपर। और हम जिस मुकाबले के बारे में बात करेंगे, हम बात करेंगे एस टी नेविस प्रेटोरियस और टी के आर के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा, ट्वेंटी सेवन्थ मुकाबला खेला जाएगा। इसके प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे, प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करेंगे और कोई चेंजमेंट होगा उसके बारे में बात करेंगे और लास्ट में आपको ड्रीम इलेवन टीम भी मिलेगी और स्टार्ट में अभी बाईस सेल की पिक्स के बारे में बताऊँगा। तो गाइस, सबसे पहले एक और चीज़ आपको जानना ज़रूरी है, टेलीग्राम के अंदर जुड़ना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इस मैच की मैं वीडियो नहीं बना पाया हूं, तो इस मैच की जो भी अपडेट वगैरह है वो मैं टेलीग्राम के अंदर डाल चुका हूं, तो आप जाके टेलीग्राम के अंदर चेक कर सकते हैं। उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, ज़रूर चेक कर लीजिएगा या अबाउट के अंदर चेक करेंगे तो वहाँ पे भी लिंक आपको मिल जाएगी। और अगर आपने exchange22 application को डाउनलोड नहीं किया है तो बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी और आपको कोड जो REFER CODE आपको डालना है रजिस्टर करते टाइम वो डालना है MSROCK REFER CODE डाल देना है, जिसका बेनिफिट आपको फ्यूचर के अंदर गिव वगैरह जो भी हम जो भी हेल्प आप मुझसे चाहेंगे या इसके अंदर कोई भी दिक्कत आएगी उसका सॉल्यूशन मैं करा दूंगा। सबसे पहले गाइज, अगर प्लेइंग इलेवन की बात करने से पहले आपको एक बार ग्राउंड का थोड़ा सा मैं आपको ब्यूरो बता देता हूँ। ग्राउंड के अंदर देखिए, ग्राउंड तो सेम वही S T Kitts Nevis Pretorius S T Kitts का ही यहाँ से वार्नर पार्क के अंदर ही मुकाबला खेला जाएगा। मैं टीम के बारे में बात कर गया था, सॉरी, एस टी किट्स के अंदर ये मुकाबला खेला जाएगा वहाँ पे भी ही। लेकिन एक एक चीज़ देखने को मिलती है आपको, यहाँ से चीज़ देखने को मिलती है, ग्राउंड के अंदर तीन पिच हैं, तीन पिच में से कौन सी पिच यूज़ हो रही है। लेकिन अभी देखिए तीन मुकाबले खेले जा रहे हैं डे में, तो डे में से तीन मुकाबले खेले जा रहे हैं तो पिच किस प्रकार से यूज़ हो रही है। अभी जिस मुकाबले के अंदर चल रहा है उस मुकाबले में ये पिच यूज़ हो रही है, उसके बाद में सेकंड में शायद ये यूज़ हो या ये इनमें से किसी और एक ये यूज़ हो। अगर मान लीजिए सेम यही पिच यूज़ हो रही है तो मैं कहूँगा सेकंड मैच और थर्ड मैच को, सेकंड मैच देखने के बाद में पता चल जाएगा, थर्ड मैच के अंदर हमें पता चल जाएगा, फिर जैसे टॉस वगैरह या हमें जो अपडेट मिलेगी उससे पता चल जाएगा कि ये पिच अगर यूज़ कंटिन्यू हो रही है तो मैं कहूँगा वहीं से स्पिनर को मदद मिलना शुरू हो जाएगी। अगर ये पिच यूज़ नहीं हो रही है और जो लास्ट वाली थर्ड वाली जो पिच यूज़ हो रही है तो वहाँ पे मैं कहूँगा थोड़ा सा बैट्समैन फेवर भी रहेगी और बॉलर को भी फेवर रहेगी, मतलब मिडल वाला रहेगा, ना ज़्यादातर बैट्समैन ना कोई ज़्यादा बॉलर। अभी सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ से जो प्लेइंग इलेवन यहाँ से आपको देखने को मिलेगी, यहाँ से लैंडन स्मिथ जो लास्ट मैच के अंदर खेल रहे थे, ट्रेवा यहाँ से टीम वेबस्टर थे, ओपनर आए थे, कोलिन मुनरो थे, डैरन ब्रावो थे, उसके बाद कियान पोलार्ड से ऊपर यहाँ से ए हुसैन आ गए थे, उन्होंने प्रमोट कर दिया था क्योंकि स्कोर थोड़ा ही था। उसके बाद यहाँ से अगर बात करूँ उसके बाद में टीम शेफर्ड भी ऊपर आ गए थे, कियान पोलार्ड, सुनील नारायण को टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग नहीं मिल रही है, कंटिन्यू देखने वाली बात है इस मैच के अंदर क्या देखने को मिलेगा। उसके बाद में अकील हुसैन है, जेडन शील्स है, रवि रामपॉल, ये इस प्रकार की इनकी प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। इसमें कोई भी चेंजमेंट वगैरह होगा वो मैं अपडेट आपको टेलीग्राम के अंदर कर दूंगा। इसमें इसरू उडाना आ सकते हैं, एक ये प्लेयर हैं, या दिनेश रामदीन। अगर दिनेश रामदीन यहाँ से आते हैं तो डायरेक्टली सुनील नारायण आपको ओपनर दिखाई देंगे। दिनेश रामदीन ऐड होती है टीम के अंदर, आप सुनील नारायण को फिर कैप्टन शॉट, कैप्टन वाइस कैप्टन और बाईस के अंदर ज़्यादा फेवर कर सकते हैं।
उसके बाद में अगर यहाँ से बात करूँ, सबसे पहले अगर यहाँ से बात करूँ एस टी किट्स नेविस प्रेटोरियस के प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करूँ तो सबसे पहले आपको अपडेट देना ज़रूरी है। यहाँ से आ सकते हैं ड्वेन ब्रावो फिट हो चुके हैं और ये मैच खेलने के लिए वो तैयार हैं और खेलने वाले हैं, तो कैप्टनसी करेंगे ड्वेन ब्रावो, क्रिस गेल कप्तानी नहीं करेंगे। तो यहाँ से कौन प्लेयर बाहर जा सकता है? यहाँ से प्लेयर जा सकता है ए माइग्रेत, यहाँ से बाहर जा सकते हैं। या मैं बात करूँ रवि बोपारा भी बाहर जा सकते हैं, जो ओनली बैटिंग से ही कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, लेकिन बैटिंग भी अच्छी खासी नहीं कर रहे हैं। तो इनके आगे अभी के लिए अगर प्लेइंग इलेवन की अगर बात करूँ तो ई लेविश है, डेविन थॉमसन है, उसके बाद में क्रिस गेल है, इनकी जगह ड्वेन ब्रावो, फिर रवि बोपारा या ड्वेन ब्रावो, इनमें से फावलीन है। उसके बाद में अगर ऐसे बात करूँ जे डी शुअल डी शेलवा है, उसके बाद में डोमी ड्रैक्स है, जे जी एस यहाँ से अगर बात करूँ जोगर जोगेश्वर है, जोगेश्वर है, उसके बाद में पी वन मिकन है, फवाद अहमद है स्पिन अटैक से, ये भी स्पिन अटैक से हैं, तो ये और ये भी स्पिन अटैक से हैं। तो ये अकेले ये इस टीम के अंदर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है जो कंटिन्यू इस पिच के ऊपर कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और ये ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं, ये लेग ब्रेक, ये लेग ब्रेक गेंदबाज है, ये ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं। उसके बाद में इसमें चेंजमेंट का मैंने आपको बता दिया, शेडल कोटरल की हो सकती है वापसी हो जाए या आर अमृत भी वापसी कर सकते हैं, देखने वाली बात है। और ऐसे कई प्लेयर इनके बाहर बैठे हैं, क्या इनकी वापसी होगी? शेरफेन रदरफोर्ड अगर फिट होते हैं तो वो भी वापसी कर लेंगे। गाइस उससे पहले अगर एक चीज़ बता देता हूँ आपको, जो अभी मैच चल रहा है उसके अंदर बारिश आ गई है, अगर बारिश ऐसे ही कंटिन्यू रही तो दिक्कत आ जाएगी। फिर मैच कहूँगा मैं नेक्स्ट मैच हो भी या नहीं हो, या मैं कहूँगा अगर बारिश थोड़ी भी होकर रुक जाती है तो गेंदबाजों को, स्पिनर को थोड़ा ज़्यादा फेवर करना शुरू कर देगी पिच, तो देख के चलिएगा। और वहीं अगर यहाँ से इनकी बात करूँ तो मैंने अभी आपको पिक्स वगैरह के बारे में बताया था, तो डेव वेस्ट हमारे बढ़िया पिक के तौर के ऊपर गए हैं, चार विकेट प्लस बैटिंग से भी अच्छा खासा प्रदर्शन करके गए हैं। सबसे पहले आ जाते हैं बाई सेल के ऑप्शन के अंदर। देखिए सेल के ऑप्शन मैं कई बार आपको नहीं बताता हूं क्योंकि सेल के ऑप्शन थोड़ा रिस्की हो जाता है। मैं बाई उन्हीं प्लेयरों के बारे में आपको बताता हूं जो सेफ रहेंगे, उन्हीं के बारे में आपको सजेस्ट करता हूं। अदरवाइज मैं सेल के बारे में अगर आप मान लीजिए लेंडन स्मिथ को बता दूँ और ये स्कोर आसपास भी कर जाए तो दिक्कत वाली बात हो जाती है। आप समझ रहे हैं, मैं बार बार आपको यही चीज़ बता रहा हूँ। तो और एक और चीज़ आपको फाइनल अपडेट वगैरह हमारे टेलीग्राम के अंदर मिलेगी तो ज़रूर जुड़ जाएगा। अभी सबसे पहले अगर बात करूँ टीम शेफर्ड, जो फिनिशिंग का रोल भी कर रहे हैं, उसके साथ में विकेट कीपिंग से भी आपको कंट्रीब्यूट करके दे रहे हैं, तो विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, तो टीम शेफर्ड आपके लिए थोड़े से और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जो विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, क्योंकि लास्ट कुछ मैच में देखने को मिला विकेट कीपर थोड़ा ज़्यादा ही पॉइंट दे रहे हैं। तो सबसे पहले हमारा टीम शेफर्ड बाई साल के बाई के अंदर ऑप्शन रहेगा। उसके बाद में आपके पास में दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ से मैं अगर बात करूँ टीम वेबस्टर थोड़ा ओपनर आकर अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहे हैं, इनको ट्राई कर सकते हो। सुनील नारायण थोड़ा ज़्यादा नीचे आ रहे हैं। अगर यहाँ से बात करूँ दिनेश रामदीन खेलते हैं तो टीम वेबस्टर बाहर हो जाएंगे, फिर उसकी जगह मुझे लगता है दिनेश रामदीन ही मैं कहूँ सॉरी सुनील नरेन यहाँ से आपके लिए मेन इंपॉर्टेंट पिक रह जाएंगे। जो कैप यहाँ से बात करूँ ओपनर भी आएंगे, उसके साथ में यहाँ से बैट आपको बॉलिंग से भी चार ओवर और स्पिन का दबदबा है पिच के ऊपर, तो वो आपके लिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। उसके बाद में अगर ऐसे बात करूँ अखिल हुसैन को आप ट्राई कर सकते हो और के पी आर ए, मैं इन दोनों को ही बाई की पिक के अंदर रखूँगा, जो अच्छी खासी पिक है और जो कंटिन्यू विकेट निकाल रहे हैं, इसलिए ये कभी भी तीन चार विकेट दो तीन का एक साथ कॉम्बिनेशन बना के विकेट निकाल सकते हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद में डी थॉमसन मेरी हर बार के मैच की पिक रहती है और जो मुझे कंटिन्यू विन भी कराते हैं। D Thompson wicket keeping plus आपको ओपनिंग दे रहे हैं, तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ऐसा प्लेयर जो कंटिन्यू और लास्ट सीजन के अंदर कमाल का प्रदर्शन किया था, इसमें भी अभी वापसी कर रहे हैं कंटिन्यू, तो ये मेरे लिए पिक बन जाते हैं। उसके बाद में यहाँ से बात करूँ फाव फवाद अहमद आपके लिए स्पिन अटैक को देखते हुए फवाद अहमद, जे जगार और डी ड्रैक्स गेंदबाजी से अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन मैं इन दोनों में ही आपको सजेस्ट करूंगा किसी एक को पिक कर सकती हैं या दोनों को ही आप बाई के अंदर रख सकते हैं। अगर आप शेल की अगर बात करें तो ई लेविश को आप ट्राई कर सकते हैं। ई लेविश को अगर मान लीजिए स्टार्ट में ही ये स्पिन अटैक को स्ट्रगल कर गए तो यहाँ पे मैं कहूँगा जल्दी ही इनके विकेट निकाल सकते हैं स्पिनर। उसके बाद में यहाँ से अगर बात करूँ एक और फावलिन को आप ट्राई कर सकते हो, इनका रेट भी थोड़ा नीचे गिर चुका है तो इनको ट्राई कर सकते हो। यहाँ से चार ओवर प्लस आपको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स का थोड़ा मैं कहूँगा बढ़िया प्रदर्शन रहा है इस पिच के ऊपर, तो इनको ट्राई कीजिएगा। उसके बाद में गाइज यहाँ से देखिए MULTIBAGGER सेक्शन के अंदर बात करूँ तो MULTIBAGGER सेक्शन के अंदर सबसे पहले अगर बात करूँ आपको यहाँ से मैं तीन कैटेगरी के अंदर बताऊँगा। सबसे पहले आपको बताऊँगा से सेफ वाली बताऊंगा, फिर उसके बाद मैं आपको मीडियम वाली बताऊंगा, फिर तीसरी बताऊंगा रिस्की वाली। तो तीनों कैटेगरी के अंदर मैं आपको दो दो प्लेयर सजेस्ट करूंगा, एक्स्ट्रा प्लेयर भी बारे में बता दूंगा, आप आपने डाल लेना। तो सबसे पहले अगर सेफ पोजीशन के अंदर अगर यहाँ से बात करूँ तो सेफ पोजीशन के अंदर सबसे पहले आपका प्लेयर यहाँ से आ जाता है, थोड़ा मैं कहूँगा फावलिन, यहाँ से एफ अलीन आपके लिए सेफ पिक के अंदर ऑप्शन आ जाता है मेरे फर्स्ट पिक, क्योंकि bowling plus bell bowling plus batting दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो ऐसे प्लेयर को मैं शेप के अंदर रखता हूँ जो कंटिन्यू स्कोर कर रहे हैं। उसके बाद में कंटिन्यू जो स्कोर कर रहे हैं यहाँ से सुनील नरेन कंटिन्यू स्कोर कर रहे हैं, चाहे वो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कर रहे हैं, तो ऐसा प्लेयर मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, मैं जिसको सेफ में ही रखूँगा। उसके बाद में अगर यहाँ से बात करूँ, उसके बाद में थोड़ा सा रिस्की, ज़्यादा ना ज़्यादा रिस्की मीडियम वाली कैटेगरी के अंदर मैंने सबसे पहले जिस प्लेयर को रखा है वो कॉलिन मुनरो है। आज के मैच के अंदर मुझे कॉलिन मुनरो के ऊपर थोड़ा सा विश्वास जता के मैं इनको पिक कर रहा हूँ। उसके बाद में ऐसे एल स्मिथ सिमंस, इनको मैं पिक कर रहा हूँ। इन दोनों, दोनों को तो आपको मैं ये ओनली आपको दो पिक बताई हैं जो मैं कहूँगा बैटिंग से ही कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, बॉलिंग से नहीं कर रहे हैं। यहीं अगर तीसरी पिक के बारे में अगर आपको बात करूं तो अखिल हुसैन तीसरी पिक के तौर के ऊपर आप इनको रख सकते हैं, अब मैं कहूँगा एक्स्ट्रा के अंदर रख सकते हैं। उसके बाद में अगर यहाँ से बात करूँ जो आपकी हाई रिस्की वाली जो पिक रहेगी, हाई रिस्की वाली पिक के अंदर मैं सबसे पहले जिस पिक के बारे में बात करूँगा वो मेरे रहेगी फवाद अहमद जी, इसको मैं फर्स्ट पिक के तौर के ऊपर हाई रिस्की के अंदर रखने वाला हूँ। उसके बाद देखिए मैं इनको ओनली स्पिन अटैक के तौर के ऊपर रख रहा हूँ, आप इनको ना भी रखें, इनकी जगह आप बैट्समैन के साथ में जा सकते हैं क्रिस गेल, हाई रिस्की, लेकिन अभी के लिए इनका रिटर्न कम है, लेकिन स्कोर भी कर सकता है, ये बंदा कमाल का प्रदर्शन कर सकता है, लेकिन अभी तक इनका अच्छा खासा प्रदर्शन नहीं आया है। लेकिन उसके बाद में अगर दूसरे पिक के बारे में बात करूँ तो आप मैंने बैटिंग से भी एक बंदे को कवर कर लिया है, डी थॉम्सन, जिनको विकेट कीपिंग प्लस बैटिंग दोनों से ही मैं कहूँगा ओपनर आकर और प्लस विकेट कीपिंग दे रहे तो अच्छे खासे प्रदर्शन आपके लिए कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ से जाना चाहें तो के पी आर ए आपके लिए मैं बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़बरदस्त आपके लिए पिक बन सकती है, तो इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मैं इनको ट्राई करने वाला हूँ। गाइज ये मेरी पिक्स थी, इसके बारे में और कोई मैं अगर आपको थोड़ा बहुत एक दो एक्स्ट्रा प्लेयर के बारे में बताऊं तो एक्स्ट्रा प्लेयर मैं बात करूं अगर फास्ट गेंदबाजी को देखते हुए डी ड्रैक्स को भी आप ट्राई कर सकते हो, जो लास्ट के कुछ मैचेस से मैं कहूँगा अभी जो लास्ट मैच अभी चल रहा है, करंट मैच चल रहा है, उसको देखते हुए आप ट्राई कर सकते हो। या आप यहाँ से बात करूँ टीम शेफर्ड को भी ट्राई कर सकते हो, तो इनमें से किसी प्लेयर को आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद में गाइज यहाँ से मैंने है ना आपको टेलीग्राम के अंदर जुड़ना ज़रूरी है, क्योंकि ये जो मैं टीम आपको शो करके दिखा रहा हूँ ड्रीम इलेवन की टीम, ये ओनली मैंने आपको एक सजेशन के तौर पे बताई, इसके अंदर कोई भी मैंने वो नहीं बताया कि ये मेरी फाइनल है। फाइनल आपको टेलीग्राम के अंदर मिलेगी मॉर्निंग के अंदर। अगर मान लीजिए देखिए आँख खुलना कई बार क्या होती है, नींद से आँख नहीं खुल पाती है तो उसका भी दिक्कत है, लेकिन मैं आपके लिए पूरी सौ परसेंट कोशिश करूंगा कि मॉर्निंग में उठकर आपको अपडेट दूं और उसके लिए मैं अपडेट के लिए तैयार रहता हूं हर बार। तो अभी के लिए अगर बात करूं तो ड्वेन ब्रावो, मैंने जैसे ही पता चला कि ड्वेन ब्रावो खेलने वाले हैं तो मैंने इनको कप्तान ठोक कर मैं बैठकर यहाँ से इन्वेस्ट करके बैठ गया हूँ। थोड़ा सा मैं थ्री फोर मेंबर लीग के अंदर ही इन्वेस्ट करूँगा। ड्रीम इलेवन के अंदर मेरी अभी के लिए टीम ये रहेगी। अगर इसके अंदर कोई भी अपडेट वगैरह होगी तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम के अंदर ही करूंगा। अगर एक दो एक्स्ट्रा प्लेयर के बारे में अगर आपको बात करूं तो एक्स्ट्रा प्लेयर के बारे में अगर यहाँ से बात करूं तो देखिए क्रिस गेल को आप ट्राई कर सकते हो, क्रिस गेल भी आपके पास में ऑप्शन है, इनको भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद में ऐसे बात करूँ के पोलार्ड जो गेंदबाजी प्लस गेंदबाजी नहीं दे रहे हैं, ओनली बैटिंग से ही कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो बैटिंग से ही इनको ट्राई कर सकते हो। उसके बाद में डी ड्रैक्स आपके पास में अच्छी खासी ऑप्शन है, मैंने फवाद अहमद के ऊपर थोड़ा विश्वास जताया है ये, और स्पिन अटैक में के पी आर ए के ऊपर भी यहाँ से टी के आर की तरफ से के पी आर ए के ऊपर भी थोड़ा विश्वास विश्वास जताया है। उसके बाद में जे जगह जगेश्वर के ऊपर जगेश्वर के ऊपर भी आप विश्वास जता सकते हो, ये भी अच्छे खासे स्पिन अटैक से गेंदबाज हैं। तो अभी के लिए जो मेरी पिक रहेगी, अभी के लिए मैंने यहाँ से पिक कर लिया है कोलिन मुनरो को ही, और यहाँ से जो मेरी फाइनल टीम अभी के लिए ये है, जो भी अपडेट वगैरह होगी वो टेलीग्राम के अंदर होगी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है कंटिन्यू तो वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अभी थोड़ी तबीयत डाउन है इसलिए आवाज़ में आपको थोड़ा बहुत चेंजमेंट देखने को मिल सकता है। वीडियो देखने को thank you so much again, और ऐसे सपोर्ट करते रहिए। धन्यवाद।